वर दोस्तों सभी का हमारे चैनल पीके राज व्लोग में दूस्तों आज हम हैं AABT गोट फारम राज भाई के पास में आए हुआ है नमस्काराज बाई तो अभी आपके पास में कौन जो गोट है कि उसकी दिमांड ज्यादा रहती है कटिंग गोट की दिमांड ज्यादा है भी तो यह कितने दिन तक चलेगा और कितने टाइम तक जो यह सीजन रहता है पर इन की कॉट्र में दो है three मैंने कॉट्प में दो मिक्स कर दो आ है 3 में दो में तो मीक्स का और दो मग लिए अगे तर्ट फुरह पुरा बुरा मुझें पुरा खुटिंगा उन इन जो वजन क्या है इन किह फुरा बुष्य पुरोणाख एंदग से बजन क्या है इनका है दूट्पर फुरह जो किए बने अनला आइए एक इंदर पुरा मुझें कल्या एड़ उन अब लुद तोनों 50-50 बुटे आता है कि इसके अपने कॉंटे देती है यह 50 पर एती है कुछ पर लेने को कुछ पर अपने को चाहिए तो इसके बीमार हुआ यह चाहिए वह जाएगा ट्रांसपुटिंग सुवद हो जाएगी यह तो इसमें जैसे जो कटिंग वाले हैं इसके अंदर मतल जो बेमार हुआ यह लंगड़ा हुआ कोई इससे थी खराब है उसकी तो हमने डालते काड़ी के अंदर कटिंग कोट के अंदर जो टूटा खूट रेता है वह पर इसाइड में करते है जो गाड़ी में नहीं जाना पाता है उसको साइड में करते है अच्छा मर वही छटनी चाहिए शर्फेज में का कटिंगोट में कोई किसे मेल मेल का ही लेना चाहे तो इसके अंदर आपके पास में रहता है अवेलेवल इसके अंदर महल पर दिकत नहीं हो तो न चाहिए पढ़ेगा बाकि ऐसा को दिक्कत निया एंडवास का जैसे आपके पास में अवेलेबल है के यह जो है आपके पास में अवेलेबल है का यह जो है आपके अवेलेबल माल आपने पास अपने का पास है अवेलेबल का यह जो है इसके अलावा जैसे अपका बीटल का हो गया या बर्बरी छुको कि दोुकों है, अच्oud रखेसकं केचानल सांधिन आस्युच्छू 25-25 किल भीरेज थो मतने ही तो यह तो जैसे कोई पार्ट या की से लोगया वगर ऐसा पर चुछ है ने अपने पास में अनिड़ा रहे रहो उसके बढ़ बढ़ती दरसे तो भी नहीं माल आएगा अभी आपने वीडियों ने माल दिखा रहे हैं यह नहीं कि इस तुमको माल मिलेगा दूसरा माल आएगा काई दूसरा माल आएगा यह तो अच्छा रहेगा असब से बढ़िया यह रहे है कि आप यहा फारम आऊ उसके बाद माल देखो वार्ट पास में वाखी वीडियों में तुमको एक साल पहले आप वीडियों आपको किसा पता चलेगा सामने आके माल देखो आए फारम प्या अपना फार्म का ना वरा किशन के अंदर है अजमेयर इसे 25 किल मेंट बढ़ता है पुष्के रोड पर अपना हाई पर फार्म में है, अपना का नम्टे नम्टे नमर है 829-028-497 सुझ जी बहुत बहुत धन्यवाद ओक सर